दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग यहाँ पे एक जिम वेबसाइट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये पूरे के पूरे फाइल्स आपको प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप इसको यूज़ कर सको अपने स्कूल कॉलेज के प्रोजेक्ट के लिए। जितना आपको दिखेगा बस उतना ही इस वेबसाइट में है और ये आप डाउनलोड कर सकते हो। इसी वीडियो के अंदर हम ये भी सीखेंगे कि कैसे आप इसको ऑनलाइन लेकर के आओगे with the help of domain research, ताकि पूरी दुनिया से कोई भी आपकी वेबसाइट को देख सके। तो ये जब आप वेबसाइट ओपन करोगे, जब तक कंटेंट लोड नहीं होता, एक लोडिंग एनिमेशन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपका लोगो है और यहाँ पे आपका ये आप देख सकते हो पीछे एक वीडियो चल रहा है जो कि काफ़ी अच्छा इफेक्ट आपको देगा। नीचे स्क्रॉल करते हैं, चूज़ प्रोग्राम, बेसिक प्रोग्राम्स के आपके डिटेल हैं, आप इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना, एडिट कर लेना। क्लासेस आप कब प्रोवाइड करते हो वो डिटेल्स यहाँ पे हैं, यहाँ क्लिक करने पे उसके अकॉर्डिंग डिटेल्स चेंज होंगी। ठीक है, नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे हमें ऑप्शंस मिल जाते हैं क्लासेस स्केड्यूल का, और यहाँ पे आपके पास टाइम टेबल है। तो अगर आप ट्यूसडे पे क्लिक करोगे तो ट्यूसडे के डिटेल, वेनसडे, थर्सडे और फ्राइडे, उनके डिटेल्स यहाँ पे आप चेंज करके देख सकते हो। ट्रेनर्स की प्रोफाइल आप यहाँ पे लिस्ट कर दोगे ताकि आपके जिम में जो एडमिशन लेगा वो यहाँ पे चेक कर सके आपकी वेबसाइट पे। लेफ्ट हैंड साइड पे आपका मैप एम्बेडेड है और राइट हैंड साइड पे कॉन्टैक्ट फॉर्म है। नीचे फुटर में क्रेडिट्स लिखा हुआ है मेरे चैनल का। तो ये इस वेबसाइट का डेमो था। अगर आप अबाउट पे क्लिक करोगे तो ये इंटरनल लिंकिंग है, इसलिए स्क्रॉल होकर के आएगा। तो ये काफ़ी अच्छा आपको एनिमेशन दिखाने वाला है। तो ये फाइल्स आपको मिल जाएंगी, इस वीडियो में मैं आपको सारा डिटेल बता दूंगा। अब हम बात करते हैं कि इसे ऑनलाइन कैसे हम लेकर के आएंगे। किसी भी वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आने के लिए कम से कम दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक होता है domain नेम, एक होता है hosting. domain होता है पहचान, नाम, आइडेंटिटी, जैसे domain racer dot com, Facebook dot com, Google dot com. तो जो नाम होती है ना, एक पहचान होती है वेबसाइट की, एक ब्रांड की, ये आपको सेलेक्ट करना पड़ता है अपने लिए। और hosting वो जगह होती है जहाँ पे आपके वेबसाइट की फाइल्स रखी होगी, जैसे मेरे केस में ये वाली फाइल है। तो ऐसी ही दोनों चीज़ों की रिक्वायरमेंट आपको पड़ती है। domain रेसर आपको इन दोनों ही चीज़ों की सर्विसेज प्रोवाइड कर देते हैं। तो अगर आप domain racer dot com पे जाओगे और आपको सिर्फ domain की रिक्वायरमेंट हो तो पहले ही पेज पे आप नीचे देख सकते हो। बट हमें इस केस में domain एंड hosting दोनों की रिक्वायरमेंट है, तो मैंने Web hosting वाले पेज के ऊपर क्लिक किया। Web hosting पे आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और ये आप रीड आउट कर सकते हो। लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है, प्योर एसएसडी डिस्क स्पेस है, फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा। एसएसडी जो होता है वो बहुत ज़्यादा फास्ट होता है, लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी काफ़ी फास्ट होती है। एसएसएल का मतलब होता है आपका ये सिक्योर एचटीटीपीएस कनेक्शन, और 20 क्रॉस की फास्टर आपकी स्पीड है। एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा कि domain रेसर में अब एक प्रीमियम एसईओ टूल लॉन्च हो चुका है, जो कि आपको इन तीनों ही प्लान्स में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे, जिसका अगर एक साल का खर्चा बताऊं मैं आपको तो 45,000 रुपीज़ का वो टूल है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। मैंने करंटली सिल्वर प्लान ले रखा है, लेकिन इस ट्यूटोरियल के अंदर मेरा मोटिव है सस्ते में आपका काम हो जाए, तो मैं आपको बेसिक प्लान की तरफ जा करके दिखा रहा हूँ। वैसे मैं रेकमेंड नहीं करता रियल लाइफ वेबसाइट के लिए, अगर आपका सिर्फ प्रोजेक्ट वगैरह है तो बेसिक के साथ जाना, वरना मैं पर्सनल रेकमेंड करता हूँ।
बट क्योंकि मैं एज अ स्टूडेंट ट्रीट कर रहा हूँ आपको, इसलिए हम सस्ते की तरफ जाएंगे। यहाँ पे आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक जीबी की एसएसडी की स्पेस मिल जाएगी, दस ईमेल अकाउंट क्रिएट कर सकते हो और बहुत सारी डिटेल्स यहाँ पे मेंशन्ड है। यहाँ से आप इसको वन ईयर की तरफ जा करके व्यू पे क्लिक करोगे और अब ये आपको बोलेगा अपना domain नेम बताओ। मैंने यहाँ पे Cyber Warriors जिम लिखा और डॉट इन की तरफ हम चले जाएंगे। ध्यान दें और भी काफ़ी सारे एक्सटेंशंस हैं जो कि काफ़ी कम प्राइस पे आपको मिल जाएंगे। सेवेंटी एटी रुपीज़ के भी डोमेन्स यहाँ पे अवेलेबल है। चेक पे क्लिक करें, एक बार में मिल जाता है तो अच्छी बात है, वरना यहाँ पे स्पेलिंग्स वगैरह को चेंज कर ले। ये देख रहे हो आप, एक्स वाई जेड आपको सेवेंटी में मिल जाएगा। ये सारे डिटेल्स यहाँ पे मेंशन्ड है। नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू करें। कंटिन्यू करने के बाद आपका hosting यहाँ पे आपको दिख जाएगा, क्या चीज़ें आप कर सकते हो। इसको आप सही तरीके से रीड कर लो, कुछ चेंजेस रिक्वायरमेंट है तो बैक जाके कर सकते हो। कंटिन्यू पे क्लिक करें, अगेन कंटिन्यू करें। अब यहाँ पे आपका domain एंड hosting दोनों का प्राइस मेंशन्ड है। कुछ भी एडिट करना हो यहाँ से करें, कुछ एक्स्ट्रा दिख रहा है तो यहाँ से उसको डिलीट करें। चेकआउट पे क्लिक करें। चेकआउट पे क्लिक करने के बाद जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं उसी तरीके से आपको यहाँ बेसिक डिटेल्स पास कर देनी है, अपना ईमेल एड्रेस वगैरह पास करना है, एक पासवर्ड जनरेट करना है और कंप्लीट ऑर्डर आपको कर लेना है। एक बार जब आपका ये सक्सेसफुल हो जाता है तो इसके बाद आपको लॉगिन पे जाना है और यहाँ पे जो आपने अभी-अभी ईमेल एड्रेस और पासवर्ड जनरेट किया ऑर्डर को सक्सेस करने के लिए वो प्रोवाइड करें। प्रोवाइड करने के बाद लॉगिन पे क्लिक करें। लॉगिन होने के बाद जितने भी सर्विसेज आपके पास एक्टिव होंगे वो यहाँ दिख जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करें। एंड जिस भी domain के ऊपर आपको काम करना है, ऑब्वियसली इस केस में आपको सिर्फ एक domain मिलेगा, लेकिन मेरा प्लान मैंने आपको बताया, मैंने सिल्वर बाय किया है तो मैं तीन domain के साथ काम कर सकता हूँ। एक्टिव के ऊपर आपको क्लिक करना है, जिस भी domain पे आपको काम करना है तो एक्टिव के ऊपर क्लिक करें। ये ऑप्शन यहाँ पे कुछ कम ज़्यादा आपको देखने को मिल सकता है क्योंकि मैंने काफ़ी सारे यहाँ पे प्लान्स जो हैं वो ऑप्ट किए हैं। आपको राइट हैंड साइड पे नीचे एक ऑप्शन मिलता है log in to C panel, उसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप चेक कर सकते हो सौ से भी ज़्यादा ऑप्शंस domain रेसर आपको प्रोवाइड करता है हर चीज़ के लिए। आप क्या करोगे, फाइल्स के सेक्शन में आकर के फाइल मैनेजर पे जाओगे। फाइल मैनेजर पे जाने के बाद public underscore H T M L और यहाँ से आप चाहो तो जो फाइल आपको दिखे उसे आप डिलीट कर सकते हो। डिलीट करने के बाद यहाँ पे हमें हमारे वेबसाइट को अपलोड करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है अपलोड का, इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे आप क्या करोगे, जो आपकी फाइल्स हैं उसको आप सेलेक्ट करें, ड्रैग करें और यहाँ ला करके ड्रॉप करें। ठीक है, तो मैं यहाँ ला करके ड्रॉप कर देता हूँ, ये हंड्रेड परसेंट दिखा रहा है। सिमिलरली हमें और भी फाइल्स को करना है, बट उससे पहले मैं यहाँ पे आकर के एक बार इसे रीलोड करके देख लेता हूँ। फोल्डर्स अपलोड नहीं होते हैं, इस बात का आप ध्यान दें। मैं आपको फिर भी एक बार टेस्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर मैं आ जाऊँ और इसको यहाँ से ड्रैग करके यहाँ ला करके अगर हम ड्रॉप करें तो आप देखोगे ये नहीं होगा, ठीक है। तो फोल्डर्स अपलोड आप नहीं कर सकते। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एसेट्स नाम का एक फोल्डर है, इसे हम अपने Hosting के ऊपर क्रिएट कर लेंगे एज इट इज़. तो मैं यहाँ पे आकर के नया फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ। फोल्डर मैंने क्रिएट कर दिया है। अब इस फोल्डर को मैं ओपन कर लूँगा और इसके अंदर हमें देखना है अपने कंप्यूटर में क्या-क्या ऑप्शंस है। C S S, font, images, J S, ठीक है। तो आपको इसी ऑर्डर में यहाँ पे भी फोल्डर्स को क्रिएट करना है। कैसे होगा, यहाँ क्लिक करो, CSS का एक फोल्डर बनाना है, फॉन्ट्स का एक फोल्डर बनाना है और इसी तरीके से इमेजेस और JS का भी फोल्डर आपको बनाना है। सर्वर पे CSS की फाइल्स को ओपन कर लो, इस फोल्डर को ओपन कर लो और अपने कंप्यूटर वाले के CSS में आ जाओ। इसे यहाँ से ड्रैग करना है और यहाँ पे पहले तो मैं अपलोड पे क्लिक कर देता हूँ क्योंकि इसी पर्टिकुलर लोकेशन पे करना है। यहाँ से ड्रैग यहाँ ला करके आपको ड्रॉप करना है। पूरा हो जाने के बाद इसको कट करें एंड CSS के फोल्डर में है हम लोग करंटली। वन लेवल अप जाते हैं, पीछे आ जाएंगे, फॉन्ट्स के फोल्डर में आएंगे और अपने कंप्यूटर वाले में फॉन्ट्स के फोल्डर में जो भी रखा हुआ है वो एज इट इज़ यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ ला करके ड्रैग और हम यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो यहाँ पहले मैं अपलोड पे क्लिक कर देता हूँ एंड इन फाइल्स को ड्रैग यहाँ ला करके ड्रॉप। तो सारी फाइल्स हमारी अपलोड हो चुकी है। अब आप इसको कट कर सकते हो। वन लेवल अप आ जाएंगे। सिमिलरली आपको इमेजेस एंड जावास्क्रिप्ट की फाइलों को भी अपलोड करना है। तो मैंने यहाँ पे सारी चीज़ें अपलोड कर दी हैं। तो हम यहाँ से चले जाएंगे वन लेवल अप और मेन जगह पे हम आ जाएंगे। अब हमें क्या करना है, आप नए टैब पे जो भी आपका domain नेम आपने सेलेक्ट किया है उसको ओपन करके देखें। तो मेरे केस में cyber warriors dot X Y Z है, इसको आपको ओपन करके देखना है। तो यहाँ पे आप उसे चेक कर सकते हो। आपकी जो वेबसाइट है वो पूरे तरीके से लाइव आ चुकी है और हो सकता है कुछ बार आपको रिफ्रेश करना पड़े, कई बार ये पुरानी ही हिस्ट्री आपको दिखा रहा होता है, तो एक बार हिस्ट्री को क्लियर करके देखें। एक दो मिनट का वेट कर ले, चीज़ों को लोड होने में थोड़ा सा समय लगता है, ठीक है। तो ये हमारी वेबसाइट जो है वो लाइव आ चुकी है और पूरे दुनिया से इसको कोई भी देख सकता है। स्टार्टिंग में ही मैंने आपको चेक कराया, ये मोबाइल फ्रेंडली है, तो कोई इसे मोबाइल पे भी देखना चाहे तो ये बिल्कुल सही खुलेगा। तो कुछ इस तरीके से हम एक वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आते हैं एंड सर्वर के ऊपर उसे माइग्रेट करते हैं। ये फाइल्स आपको कहाँ मिलेगा, आपको जाना है मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में और नीचे स्क्रॉल करके आपको जाना है यहाँ से स्टोर पे। स्टोर पे आप क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा और जब तक आप इस वीडियो को देख रहे होगे यहाँ पे मैं उन फाइलों को ऐड कर दूंगा। आपको उस फाइल के ऊपर क्लिक करना है और गेट इट के ऊपर क्लिक करना है। बेसिक डिटेल्स पास करके क्लेम इट फॉर फ्री पे आपको क्लिक कर देना है। ध्यान दे, कंप्रेस्ड फाइल है, सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी ओपन करने के लिए विनरार का, W I N R A R। अगर ये सॉफ्टवेयर आपके पास है या कोई और जिप का सॉफ्टवेयर है तो ही इन फाइल्स को आप राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर पाओगे। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ चुका होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.